Hello friends, welcome to my channel home is cooking. तो चलिए आज हम बनाते हैं आलू परवल की बहुत अच्छी रेसिपी को एक। आज इसे हम without onion garlic बनाने वाले हैं, पर इसका टेस्ट मत पूछिए, आपको बहुत पसंद आएगा। आज इस रेसिपी को बनाने के लिए हम बाहर के कोई भी मसाला यूज़ नहीं करेंगे, पर आपका करी बहुत टेस्टी बनेगा। परवल को मैंने इस तरह से कट करके रखी थी, आप चाहे तो इसे हाफ़ पीसेस में भी कट कर सकते हो। आलूओं को इस तरह से छीलकर हम इसे कट करके वॉश कर देंगे अच्छे से। तो चलिए आप मसालों को भी प्रिपेयर कर लेते हैं। मसालों के लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया, छोटा चम्मच जीरा, दो रेड चिली और सारे गरम मसालों को हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। कुछ कोकोनट, मैं यहाँ पर फ्रेश कोकोनट ही यूज़ कर रही हूँ। हाफ़ टी स्पून खसखस और एक इंच अदरक डालकर इसका हम एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। अब हम लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में हम थोड़ा सा ही तेल डालेंगे। जब तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए, अब हम इसमें हमारा सारे परवल को डालकर अच्छे से फ्राई कर देंगे। आप एक बार अपने घर में ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करना और मुझे बताना बिल्कुल मत भूलिए इसका टेस्ट आपको कैसा लगा। आज हम इस करी को बहुत ही सिंपल तरीके से बनाने वाले हैं, बिल्कुल होममेड मसालों के साथ। अब हमारा परवल थोड़ा थोड़ा ब्राउन होना शुरू हो चुका है। अब हमारा परवल अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल कर रख देते हैं। उसी तेल में हम सारे आलूओं को भी फ्राई कर देंगे अच्छे से, जैसे कि थोड़ा सा ब्राउन हो जाए। आलू को फ्राई करने से वो जल्दी पक भी जाएगा और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब हमारा आलू भी अच्छे से फ्राई हो चुका है। आप देख सकते हो अच्छा सा सुनहरा कलर आ चुका है। अब हम आलूओं को निकाल कर एक प्लेट में रख देते हैं। अब हम लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में हम थोड़ा सा तेल डालकर इसे अच्छे से गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। अब हम इसमें एक तेज़पत्ता डाल देंगे। मैं यहाँ पर एक टेबलस्पून शुगर डाल रही हूँ। इसे हम थोड़ा सा कैरमलाइज करेंगे। जब ये थोड़ा थोड़ा रेड होना शुरू हो तो हम इसे इस तरह से स्पैचुला की मदद से मिलाते रहेंगे। चीनी को कैरमलाइज करने के बाद इस बात का ज़रूर ध्यान रखें, चीनी हमारा बिल्कुल ओवर कुक नहीं होना चाहिए, नहीं तो करी का टेस्ट बहुत ही गंदा आएगा, बहुत ही बिटर टेस्ट देगा।
अब हमारा चीनी अच्छे से कैरमलाइज्ड हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे हमारे टमाटर को। मैं यहाँ पर तीन टमाटर ले रही हूँ, इसे हम रफली चॉप कर देंगे और इसमें ऐड कर देंगे। टमाटर डालने के बाद स्वाद अनुसार नमक ज़रूर डाल दीजिए। टमाटर के बाद नमक डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब हम इसे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे ही पकने के लिए छोड़ देंगे और बीच बीच में हम स्पैचुला की मदद से इस तरह से इसे क्रश कर देंगे। अब हमारा टमाटर भी थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका है अच्छे से। अब हम इसमें डाल देंगे एक टीस्पून हल्दी और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब हमने जो पेस्ट को रेडी करके रखे थे मसालों को इसमें ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छे से कर देंगे मिक्स। मसालों में हम थोड़ा सा पानी ऐड करके इसमें ऐड कर देंगे। थोड़ा सा ही इसमें हम पानी ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसे हम कुक होने के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हो हमारा मसाला थोड़ा थोड़ा पक चुका है अच्छे से। अब आप मसाले का कलर टेक्सचर देख सकते हो। अब हमारा मसाला बिल्कुल रेडी है। हम इसे दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे परवल को, जो हमने फ्राई करके रखे थे। परवल को ऐड करके हम इसे अच्छे से मिला देंगे। जब भी आप parwal curry बना रही हो ना, पहले ही आप परवल को ऐड कर दीजिए तो इसका फ्लेवर और टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब हम इसे पाँच मिनट के लिए कवर करके लो फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद आप देख सकते हो ये अच्छे से पक चुका है परवल के साथ और मसालों में परवल का एक अच्छा सा प्यारा सा खुशबू आ चुका है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। हम इसमें ऐड करेंगे हमने जो आलू को फ्राई करके रखे थे उसी आलू को और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करके हम पाँच मिनट के लिए कवर करके लो फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देते हैं। पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हो हमारा मसाला बहुत अच्छे से पक चुका है आलू और परवल के साथ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो ना, please like, share and subscribe करना बिल्कुल मत भूलिए। अब हम इसमें डालेंगे हमारा वो सीक्रेट चीज़। अब हम यहाँ पर एक टेबलस्पून मिल्क पाउडर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा ही वार्म वाटर डालकर इसे हम अच्छा सा एक स्लरी बना लेंगे और इसे हम थोड़ा थोड़ा करके ही इस मसालों में हम डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते रहेंगे।
इस तरह से कभी आलू परवल का करी without onion garlic बनाकर देखिए, इसका टेस्ट आप कभी नहीं भूल पाओगे और सभी आपके तारीफ़ करते हुए बिल्कुल नहीं थकेंगे। अब हम इसमें डालेंगे हमारा सारा मिल्क पाउडर का स्लरी जो बचा हुआ था ना, वो सारे डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं और पाँच मिनट के लिए इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। अब हम इसमें दो ग्रीन चिली और थोड़ा सा कसूरी मेथी ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। दो मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देते हैं पहले और उसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हमारा मसाला ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है, एक प्यारा सा कलर इसमें आ चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे गर्म पानी, जिससे करी बहुत जल्दी भी पकेगा और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा रहेगा। और इसे हम अच्छे से कर देते हैं मिक्स। मिक्स करके इसे हम पाँच से दस मिनट के लिए पहले लो फ्लेम पे ही उबलने के लिए छोड़ देंगे। अब हमारा करी ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं फ्रेश धनिया की पत्ते। ये करी बनाना जितना आसान है उतना ही टेस्टी लगता है। आप इसे पूरी राइस किसी के साथ भी खा सकते हो, इसका टेस्ट आपको बहुत पसंद आएगा। और इसे हम पाँच मिनट के लिए उबलने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अगर आपको ज़्यादा थिक ग्रेवी पसंद हो आप इसे और गैस में रख सकते हो। आपको जितना ग्रेवी थिक चाहिए उसी हिसाब से आप गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए। अब आपका parwal curry बिल्कुल रेडी है। अब आप इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ दीजिए। उसके बाद गर्मा गर्म सर्व करिए आलू parwal curry, वो भी without onion garlic. अब आप इसे गर्मा गर्म एंजॉय करिए। Thanks for watching my channel.